नमस्कार गमासान.com में आपका स्वागत है मैं हूँ मुकेश तिवारी और मेरे साथ मौजूद है वरिष्ट साहित तेकार जोती जेन जी जोती जी आपका स्वागत है दर्नेवाद चर्चा कहानी पर हो रही है क्या कहानिया आज भी उसी तरह लिखी जा रही है पड़ी जा रही है उतनी लोपरी है जी हाँ बिलकुल कहानिया आज के दौर में भी आधुनिक दौर में भी उतनी ही लिखी और पड़ी जा रही है और मुझे लगता है कि एक समाज में जो एक मी कि आजकल न लिखी जा रही है कहानिया न पड़ी जा रही है मैं इससे सहमत नहीं हूँ मुझे लगता है कि लेखक वर्ग भी है और पाठक वर्ग भी है एक दौर था मुझे प्रेमचन देश के सबसे बड़े कहानिकार फणिश्वर नात रेणु तो आज उस इस्तर की कहानिया आज के कहानिकार लिख पर है देखे मुकेश जी जो नाव आपने लिए है मुझे प्रेमचन जी है या रेणु जी है उन्हें तो अभी छूप आना थोड़ा सा संभव नहीं लगता है दूसरी चीज यह है कि उसके बाद के जो दौर के लेखक लेखिकाएं हैं उन्होंने भी काफी अच्छा लिखा है तो यहां हम एक तुल्ला नहीं की जा सकती है लेकिन उसके बाद के दौर में भी मन्नु बंडारी जी वाला जो दौर था मोहन राकेश हैं इलो की जो रचनाएं हैं वो भी हम एक स्तर की रचनाएं कह सकते हैं इसके अलावा जो आधुने की उक्के भी जो लेखक और लेखिकाएं हैं मैं मुझे अभी अरुना शास्त्री का नाम यादा रहा है जिनकी कहानिया बहुत उंदा और दिल को चूलेने वाली हैं तो यह ठीक है कि मुन्शी प्रेमचन थे वो एक काल जाई रचनाकार रहे है लेकिन आज भी जो लेखक लेखिकाएं हैं वो अच्छा लिख रहे हैं निश्चित रूप से वक्त का बदलाव हैं लगू कथाएं बहुत पसंद की जाने लगी हैं तो कहीं ऐसा तो नहीं कि जो कहानिया हैं उनका पाठक वर्ग लगू कथा ने अपनी और खीच लिया है वो टेस्ट में चे आज कलके क्या है लोगों को क्रिकेट की बाशा बहुत जल्दी समझ में आती है तो उपन्याज जो है वो टेस्ट में चे कहानी जो है वो वंडे मेंच हो गई और लगू कथाएं वो 2020 हो गई तो 2020 जो है वो बड़ा लोपरी हैं आज के दौर में तो उसी तरह लगू कथाएं भी लोगों को ज्यादा अपील करती है लोगों को अपनी तरफ खीचती है उसका एक बड़ा कारण यह है कि लोगों के पास अब उतना समय नहीं रहा पिछले कुछ दशकों पहले देखें तो लोगों के पास समय ही समय हुआ करता था आज का लोगों के कानिया तो अपील करती है लेकिन जो लोग कहानी को पसंद करते हैं जो कहानी के शिल्प में ही डूबना चाहते हैं तो वह कहानी ही पड़ेंगे तो ऐसा नहीं वा कि लगू कथा ने पाठक चीन लिये हैं कहानी के पाठक अपनी जगा हैं लगू कथाओं के पाठक अपनी जो नए दूर के लेखा के, जात्रा व्रत्तान आदी बहुत ज्यादा लिखा जाने लगा है, पसंद लिखिया जाता है, इसमें कोई दोयमत्नी है, तो जो अधुनिक लेखा के, नए दूर के लेखा के, वो क्या कहानिया लिख रहे हैं? यहां जी बिलकुल कहानिया लिख रहे हैं उनका कलेवर थोड़ा सा बदल गया है थोड़ा सा विशे बदल गया है देखे मुंशी प्रेमचन जी जो लिखते थे उन्होंने बुध्या का चरित्र चित्रन किया कफन जो था उनका आज क्या है कि नारिक स्थिती बदली है तो बदलाओ पूरे समाज में है, पूरे परिद्रश्य में है तो कहानियों के विशे भी बदल जाते हैं आज के दौर में आप दभी, कुछली, महिला का चितरन करेंगे कहानी में तो वो पचने वाला नहीं रहता है क्योंकि आज महिलाए स्वाभी मानी है, आत्म निर्बर है तो कहानियों के विशे भी बदल गए है लेकिन उनके लेखन में ब्रस है, उनके लेखन में शिल्प है और वो कहानिया भी उतनी है, पाठकों को अपनी तरफ आकरशित करती है तो ये थी वरिष्ट साहित्यकार, जोती जैन जी, इनका मानना है कि कहानी अपनी जगा कायम है, और कहानी की जगा है साहित्य में, उसकी जगा कोई दूसरा नहीं ले पाया है